नमस्कार दोस्तों, desire Admission Consultancy में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, महाराष्ट्र का सेकेंड राउंड का रिजल्ट ayush bams bhms bums का पब्लिश किया है। तो चलिए कट ऑफ देखते हैं। तो अगर जनरल कैटेगरी का कट ऑफ देखें तो second round BMS BHMS and BUMS के लिए जो स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर है 15,552 तक सीट मिल गई है, जिसकी ऑल इंडिया रैंक 2,47,551 थी। तो इस SML and all India rank तक जो है सेकेंड राउंड के लिए BMS की सीट अलॉट हो गई है। अगर उसके बाद अगर OBC category की बात करें तो OBC के लिए जो SML है 15,721 स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर तक सीट मिल गई है, जिसकी ऑल इंडिया रैंक 2,51,205 है। मतलब आपका इसके आसपास अगर SML and all India rank है तो आपको मॉपअप फर्स्ट में ज़रूर सीट मिल सकती है। अगर उसके बाद हम जो है विजय कैटेगरी की बात करें तो विजय कैटेगरी के लिए स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर 15,499 है। मतलब अगर आपका SML 15,499 के आसपास होता तो आपको सीट अलॉट हो जाती, और जिसका ऑल इंडिया रैंक 2,46,203 है। अगर आपका स्कोर कम है तो आपके लिए क्या करना चाहिए इसके बारे में भी हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। अगर NT1 category की बात करें तो अगर आपकी NT1 category है एंड आपका SML 16,619 है तो आपको सीट अलॉट हो गई होती। जो सेकेंड राउंड का कट ऑफ NT1 के लिए 16,619 स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर आया है एंड जिसकी ऑल इंडिया रैंक जो है 2,71,452 है। अगर उसके बाद NT1 category के बाद NT2 category की बात करें तो NT2 category के लिए जो SML है 15,714 है, NT1 से थोड़ा कम है 15,714 SML NT2 category का है, जिसका ऑल इंडिया रैंक 2,51,056 है। तो अगर आपका स्कोर इसके आसपास है तो आपको सीट ज़रूर अलॉट हो जाएगी। तो NT3 category का जो SML है वो 15,608 आया है, जिसकी ऑल इंडिया रैंक 2,48,632 है। तो दोस्तों, अगर आपका स्कोर SML या ऑल इंडिया रैंक इसके आसपास है तो आपको सीट मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस है मॉपअप फर्स्ट या सेकेंड में। तो अगर आपको उसके बाद SC category का कट ऑफ देखें तो SC category के लिए 16,254 SML state merit list number आया है एंड जिसकी ऑल इंडिया रैंक 2,62,838 आई हुई है। तो इस तरह से SC category का कट ऑफ भी इस साल थोड़ा कम आया है। अभी देखते हैं मॉपअप में कितना जा सकता है।
अगर ST category की बात करें तो ST category का जो SML है वो 26,079 आया है। ST category का कट ऑफ बहुत कम जाता है, जिसकी ऑल इंडिया रैंक 5,24,284 है। तो ST category का कट ऑफ सारे कैटेगरीज में बहुत कम जाता है। तो इस तरह से जो BMS के कट ऑफ है वो हमने देखे। इसके बाद हम अगली वीडियो में BHMS के कट ऑफ देखेंगे। अगर आपका स्कोर बहुत कम है, 300, 300 से कम, 305, 310, 315, तो हमें अपना स्कोर बताइए और व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए 9730898960 पर, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। अभी आपको जैसे कि पता है मॉपअप राउंड के लिए फिर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने वाले हैं। अगर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते हैं तो इस बार चॉइस फिलिंग प्रॉपरली कीजिए। जो भी न्यू रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे, जिन्होंने भी फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे वो भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपका बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट होगा कि मॉपअप राउंड का कट ऑफ कितना जा सकता है। तो दोस्तों मॉपअप राउंड का कट ऑफ इस बार ज़रूर कम जाएगा। अभी एग्जैक्टली कितना कट ऑफ कम जाएगा उसके बारे में हम अपना अगला वीडियो बनाएंगे। और इंस्टीट्यूशनल स्पॉट राउंड भी आपके लिए ऑप्शन है। अगर आपका स्कोर कम है, आपको मॉपअप में सीट नहीं मिलती है, तो इंस्टीट्यूशनल स्पॉट राउंड में भी आपको सीट मिल सकती है। तो इंस्टीट्यूशनल स्पॉट राउंड में ओनली आपको फ़ीस पे करनी पड़ती है, आपको किसी भी तरह का डोनेशन नहीं पे करना पड़ता है। और अगर आपका स्कोर बहुत कम है, 200, 250, 270, 280 तक है, तो अदर स्टेट में आपको BMS possible है। जैसे कि MP हुआ, कर्नाटका हुआ, उसके बाद अगर पंजाब, उसके बाद गुजरात, तो तेलंगाना, ऐसे स्टेट में आपको विथ लो फीस BMS करने का चांस है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो हमें 9730898960 पर ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। अगर आपको मॉपअप राउंड के लिए mop up first, mop up second, institutional spot round के लिए हमारी Paid Councelling लेनी है तो 9730898960 पर हमें व्हाट्सएप पर मैसेज डालिए कि आपको Paid Councelling लेनी है। आपकी पूरी काउंसलिंग बहुत अच्छे तरीके से की जाएगी। आपकी चॉइस फिलिंग ऐसे चॉइसेस दिए जाएंगे कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे कि आपको एक अच्छा सा कॉलेज अलॉट हो जाए। अगर आप इंटरेस्टेड हो हमारे साथ काउंसलिंग करवाने में तो हमें ज़रूर मैसेज कीजिए। अभी mop up first and mop up second का कट ऑफ कितना जा सकता है इसका एनालिसिस हम कर रहे हैं, हमारी टीम इसका एनालिसिस कर रही है। इसके बारे में हम जल्दी वीडियो बनाने वाले हैं। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर आपके कोई डाउट्स है, क्वेरीज है तो आप हमें व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।